रेडियो सिटी किचिन क्विक फिक्स में आपका स्वाकत है मैं हूँ आपका दोस्ट आपका यार शेफ जरार इस शो पर हम आपको बताने वाले हैं कुछ किचिन के क्विक हैक्स एंड टिप्स तो आईए शुरू करते हैं कर दो किचिन में हम लोग जिंजर गालिक टेस्ट एक्जांपल या कोई और पेस्ट या प्यूरी बनाने कोशिश करते हैं और अक्सर ऐसा होता है कि कुछ खास प्यूरी नहीं बन पाती है पेस्ट नहीं बन बनाता है क्योंकि मिक्सर के ब्लेड का फॉल्ट होता है अब मिक्सर का निटाल के तो शाप नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको एक क्विक टिप बताता हूं किस तरह से मिक्सर का ब्लेड को आप शाप कर सकते हों कि आपको सिफ्व लेना है आपका मिक्सी एंड इसमें हम डालेंगे बस था नमक हना चाहे आप रेग्ला लीजिए या सॉल्ट या सी सॉल्ट और बस से बंद करके बस चला लेना है बस बस ब्लेट्स कर लेना है इस तरह से आपका ब्लेट आम शौर शाप हो जाएगा तेज हो जाएगा और आप बड़े आसानी से जिंजर गालिक पेस्ट टमाटर प्यूरी कोई भी किसमें का पेस्ट या प्यूरी आप बना सकते हो क्या आपके भी ग्रीन चटनी काली पड़ती है आज मैं आपको बताऊंगा एक क्विक हैक किस तरह से ग्रीन चटनी ग्रीन बने रहे और ना कि वह ग्रीन चटनी ब्लैक हो जाएगा आईए देखते हैं कि यह ग्रीन कैसे बने रहे हैं सबसे पहले हमने इसमें दनिया डाल काटाओ दनिया उसके बाद अधरक हरी मिर्च लैसुन और पुदीना इसमें हम डालेंगे बस एक टिबल स्पून पानी और हलका सा पहले इसे आपको पल्से करेंगे इसमें आप डालिए थोड़ा सा जीरा पाउडर आम चूर या चाट मसाला सॉल्ट स्वाद अनुसार ठीक है और लेमिन जूस और थोड़ा सा दही दही से जो है कलर आपका एन्हांस होता है एक टिबल प्रम सब्सक्राइब याफड आप कर देहां नचिए अनलय अवानन प्रिकर अखर परोग। या रहनिक है तर बाद सुल्ट को जब आपका मिक्सी चलेगा तो हीट जयरेट और तो हीट जैसे लिएट भी बढ़ती है चटनीं काली होती है क्योंकि ग्रीन चेंजिस कलर विद्धी अप्लिकेशन फीट ओके सो दाट इस वाई जैसे याप आइस आट करते हो आपके चटनी का टेंपरीचर जो है वो गरम नहीं होता है वो थंदी की तरफ जात है तो धनदी की तरफ जात है तो थंदी होन से क्या हता है और फिया था खाला नहीं होता है यह जा फाल अचीली है अस वेल आस व्लिकेशन प्रिट आपकेशन Okay, you can see the color, bright color, bright green color, so this is how your chutney will stay green and will be green. Isn't that amazing?